दोस्तों, अगर आप एक गरीब परिवार से बिलोंग करते हो और आप एक मजदूर हो तो भाई आप इस वीडियो देखने के बाद आपके माइंड में एक सवाल आता होगा कि मेरा स्टेट में लेबर कार्ड बनेगा या नहीं। देखिए दोस्तों, इंडिया की हर कोने कोने से आप ये लेबर कार्ड जो है बना सकते हो। इस बात की मैं गारंटी खुद लेता हूँ कि आप इंडिया की हर कोने कोने से ये लेबर कार्ड जो है बना सकते हो, क्योंकि दोस्तों ये इंडिया गवर्नमेंट की तरफ से लॉन्च हुआ है और आप कहीं से भी ये लेबर कार्ड जो है बना सकते हो। और एक मजदूर के नाते आपके पास एक लेबर कार्ड होना चाहिए, क्योंकि भाई आप एक मजदूर हो और आपके घर चलाने के लिए आपको पैसा चाहिए। अगर गवर्नमेंट की तरफ से कभी कभार थोड़ा बहुत पैसा मिल जाता है ना, तो एक मजदूर के लिए बहुत आसान मिलता है। इसलिए भाई आपको मैं रिक्वेस्ट करूंगा, ये जो लेबर कार्ड है आप जरूर बना लीजिए, ताकि दोस्तों मुश्किल के समय आपको आसान मिलेगा। तो लेबर कार्ड ऑनलाइन कैसे बनाना है इस वीडियो में बिल्कुल स्टेप बाय स्टेप करके आप लोगों को मैं बताने वाला हूँ, तो वीडियो शुरू से एंड तक देखिए। वीडियो शुरू करने से पहले मेरा एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप मेरे चैनल पर नया है तो मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए और साथ में भाई एक प्यारा सा कमेंट कीजिए। तो आइए वीडियो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हमें क्या करना है कि कोई भी एक ब्राउजर ओपन करना है। जैसे कि मैंने क्रोम ब्राउजर ओपन किया है। सर्च बार में टाइप करना है state, S T A T E, state government labour department, इतने टाइप करके सर्च करना है। सर्च करने के बाद पहला जो लिंक है स्टेट गवर्नमेंट लेबर डिपार्टमेंट, इस लिंक पर आपको क्या करना है, क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करोगे, क्लिक करने के बाद सबसे पहले आप ये नोटिस कर लीजिए कि government of India ministry of labour and employment. तो कार्ड बनाने के लिए थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल डाउन करना है। जैसे आप नीचे स्क्रॉल डाउन करोगी तो इंडिया के अंदर जितना स्टेट है सारे स्टेट की लिस्ट आप देख सकते हो। सबसे पहले तो आप एक बार लिस्ट जो है चेक कर लीजिए। ये देख सकते हो कि 34 मतलब स्टेट की आ, नाम यहाँ दिखाई दे रहा है। तो इनमें से जो भी अपना स्टेट होगा उस स्टेट पर आपको क्या करना है, क्लिक करना है। जैसे कि मैं इस स्टेट पर क्लिक करता हूँ, क्लिक करने के बाद एक पॉपअप मैसेज आपके सामने ओपन होगा, जैसे कि आप देख सकते हो। तो उसके बाद यहाँ आप देख लीजिए कि labour dot G O V dot in says, और यहाँ एक कैंसिल ऑप्शन है और एक ओके ऑप्शन है। तो आपको क्या करना है कि ओके ऑप्शन पर क्लिक करना है। इसके बाद नेक्स्ट इंटरफेस कुछ इस तरह आपके सामने ओपन होगा, जैसे कि आप देख सकते हो कि कंस्ट्रक्शन वर्कर वेलफेयर बोर्ड। तो सबसे पहला जो लिंक है registration page for new worker, तो इस लिंक पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप इस लिंक पर क्लिक करोगे, क्लिक करने के बाद सबसे पहले देख लीजिए कंस्ट्रक्शन वर्कर रजिस्ट्रेशन फॉर्म। तो ये जो फॉर्म है आपको फिलअप करना है। तो फॉर्म फिलअप करने के लिए आपको बिल्कुल स्टेप बाय स्टेप आप लोगों को मैं बताऊंगा, आप लोग वीडियो शुरू से एंड तक देखते रहना है। सबसे पहले तो आपको ऑफिस चूज करना है।
आपकी डिस्ट्रिक्ट में जो भी ऑफिस होगा इस लिस्ट से आपको चूज़ करना है। जैसे कि मेरा जो डिस्ट्रिक्ट है मैंने चूज़ कर लिया है। चूज़ करने के बाद नीचे देखिए नेम, एप्लीकेंट का नाम इस बॉक्स पर फिलअप करना है। इसके बाद नीचे देखिए फादर हस्बैंड नेम, एप्लीकेंट का फादर या हस्बैंड नेम यहाँ फिलअप करना है। इसके बाद एप्लीकेंट का डेट ऑफ बर्थ इस बॉक्स पर फिलअप करना है। इसके बाद नीचे स्क्रॉल डाउन करना है। स्क्रॉल डाउन करने के बाद नीचे आप देखिए डीओबी प्रूफ, यानी कि डेट ऑफ बर्थ के लिए एक प्रूफ आपको अपलोड करना है। प्रूफ अपलोड करने के लिए यहाँ आप देख लीजिए कि चूज फाइल पर क्लिक करना है। चूज फाइल पर जैसे आप क्लिक करोगे, क्लिक करने के बाद आपकी गैलरी में जहाँ ये मतलब डॉक्यूमेंट रखा हुआ है उस फाइल से ये डॉक्यूमेंट अपलोड करना है। इस डॉक्यूमेंट की मैक्सिमम फाइल साइज जो है वन फिफ्टी के बी होना चाहिए और जो फॉर्मेट है ओनली PNG JPG image होना चाहिए। इसके बाद थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल डाउन करना है। जैसे आप नीचे स्क्रॉल डाउन करोगी, स्क्रॉल डाउन करने के बाद यहाँ आप देख लीजिए कि फ़ोटो अपलोड, एप्लीकेंट का एक फ़ोटो अपलोड करना है। फोटो की जो साइज होगा मैक्सिमम फाइल साइज अलाउ 150 के बी होना चाहिए और फॉर्मेट जो है ओनली PNG and JPEG होना चाहिए। इसके बाद एक नीचे देखिए सिग्नेचर इमेज, यानी कि एक सिग्नेचर एक ब्लैंक पेपर पर सिग्नेचर करके उस पेपर को अपलोड करना होगा। तो सेम आप चूज फाइल पर क्लिक करके सिग्नेचर जो है अपलोड करना है। सिग्नेचर की जो फाइल साइज होगा ये 150 के बी होना चाहिए। फॉर्मेट जो है only PNG and JPEG format होना चाहिए। इसके बाद नीचे आप देख सकते हो जेंडर, फीमेल, मेल या फीमेल या अदर्स जो भी है आपको चूज करना है। अगर आप लड़का है तो आपको क्या करना है कि मेल चूज करना है। इसी तरह आपको जेंडर चूज करना है। इसके बाद नीचे देखिए मोबाइल नंबर, तो मोबाइल नंबर आपको फिलअप करना है। एक चीज़ आप नोटिस कर लीजिए, आप सबसे पहले ये चीज़ नोटिस कीजिए कि देखिए यहाँ मोबाइल नंबर है, मोबाइल नंबर की आगे एक रेड कलर की स्टार मार्क हुआ है। जिस ऑप्शन की आगे रेड कलर की स्टार मार्क है ये आपको फिलअप करना मैंडेटरी है, इसके बिना आप आगे काम नहीं कर सकते हो। और जिस ऑप्शन की आगे रेड कलर की स्टार मार्क नहीं है ये आप छोड़ सकते हो, ये याद रखना है। इसके बाद थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल डाउन करना है। जैसे आप नीचे स्क्रॉल डाउन करोगे उसके बाद देखिए कास्ट कैटेगरी, आप देख लीजिए कास्ट कैटेगरी, तो सिलेक्ट पर क्लिक करना है। जैसे आप सिलेक्ट पर क्लिक करोगे, क्लिक करने के बाद जनरल, एससी, एसटी, ओबीसी, आधार जो भी है चूज करना है। चूज करने के बाद नीचे आप देख लीजिए कि मैरिड या अनमेरिड, अगर आप अनमेरिड है तो अनमेरिड चूज करना है, अगर आप मैरिड है तो मैरिड चूज करना है। इसके बाद नीचे देखिए डेट ऑफ रिटायरमेंट, अगर आप पहले जॉब करते हैं और अभी रिटायरमेंट हो चुका हो चुके हैं तो आप किस डेट से मतलब रिटायरमेंट है इस डेट आपको यहाँ फिलअप करना है। अगर आप जॉब वगैरह नहीं करते हो, आप पहली बार Labour card के लिए अप्लाई कर रहे हो तो ये देखिए स्टार मार्क नहीं है, ये आप छोड़ सकते हो, ये ऑप्शनल है।
इसके बाद नीचे एक ऑप्शन देखिए, is your husband wife is a member of this board, यानी कि सरकारी नौकरी तो नहीं करते हैं। अगर आपकी मतलब जो गार्जियन होता है हस्बैंड या वाइफ सरकारी नौकरी करता है तो नीचे देखिए नो एंड येस, तो करता है तो येस करना है, अदरवाइज नो ऑप्शन चूज करना है। इसके बाद नीचे आना है, नीचे आने के बाद एक ऑप्शन देखिए नेचुरल और नेचर ऑफ जॉब, तो नीचे देखिए सिलेक्ट है तो सिलेक्ट पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करोगे, क्लिक करने के बाद आप देख सकते हो कारपेंटर और yard cutting, yard filling, yard removing, आप देख सकते हो काफ़ी सारी मतलब यहाँ मत, जो है काम के नाम है। यहाँ आप देख लीजिए plumber, plumber helper, road labour, तो इस तरह से मतलब इनमें से कोई भी चूज़ करना होगा। आप जिस काम पे इंटरेस्टेड है उसी के हिसाब से आपको क्या करना है कि चूज़ करना है। जैसे कि अगर आप जो काम करते हो ये काम की लिस्ट यहाँ नहीं है तो आप आधार चूज़ कर सकते हो। आधार चूज़ करने के बाद नीचे आना है, नीचे आने के बाद आप देख लीजिए प्रेजेंट एड्रेस, आप जहाँ रह रहे हो वहाँ का जो एड्रेस है आपको फिलअप करना है। फिलअप करने के बाद नीचे आना है, नीचे आने के बाद सबसे पहले तो डिस्ट्रिक्ट चूज़ करना है, ब्लॉक टाउन चूज़ करना है, GP name ward number choose करना है, पिन कोड फिलअप करना है। उसके बाद नीचे यहाँ एक बॉक्स आप देख लीजिए, same as the present address, यानी कि आप जहाँ रह रहे हो वहाँ और present address and permanent address दोनों सेम है तो इस बॉक्स पर टिक मार्क करना है। जैसे आप टिक मार्क करोगे, टिक मार्क करने के बाद नीचे आपको फिलअप करने की ज़रूरत नहीं है, जो प्रेजेंट एड्रेस है वही परमानेंट एड्रेस पर फिलअप हो जाएगा। इसके बाद थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल डाउन करना है। जैसे आप नीचे स्क्रॉल डाउन करोगे, करने के बाद सबसे पहले तो बैंक अकाउंट नंबर इस बॉक्स पर फिलअप करना है। इसके बाद बैंक नेम इस बॉक्स पर लिखना है। इसके बाद आईएफएससी कोड बैंक का फिलअप करना है। इसके बाद बैंक ब्रांच नेम इस बॉक्स पर फिलअप करना है। इसके बाद थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल डाउन करना है। जैसे आप नीचे स्क्रॉल डाउन करोगे तो बैंक पासबुक फर्स्ट पेज यानी कि फ्रंट जो पेज है अपलोड करना है। तो सबसे पहले तो आप अप्लाई करने से पहले ये डॉक्यूमेंट जो है रेडी कर लेना है। इसके बाद नीचे आप देखिए आधार नंबर इस बॉक्स पर फिलअप करना है। इसके बाद आधार कार्ड जो है आधार कार्ड कॉपी आपको अपलोड करना होता है। चूज फाइल पर क्लिक करके अपलोड कर देना है। इसके बाद वोटर आईडी कार्ड आपको अपलोड करना होगा। ये सारे डॉक्यूमेंट की साइज जो है 150 केबी होना चाहिए और फॉर्मेट जो है ओनली पीएनजी जेपीजी होना चाहिए। इसके बाद थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल डाउन करना है। इसके बाद दोस्तों आपको पूछा जाएगा do you have a Ayushman Bharat card. अगर आपके पास आयुष्मान भारत कार्ड है तो आपको येस करना है, अदरवाइज नो ऑप्शन चूज करना है। इसके बाद देखिए एम्प्लॉय नेम ये ऑप्शनल है, अगर आप देना चाहते हो तो दे सकते हो, अदरवाइज आप छोड़ सकते हो।
इसके बाद देखिए एम्प्लॉय एड्रेस, ये ऑप्शनल है, अगर आप चाहो तो दे सकते हो, अदरवाइज आप छोड़ सकते हो। इसके बाद E S I P F number, ये ऑप्शनल है, अगर चाहो तो आप दे सकते हो, अदरवाइज आप छोड़ सकते हो। पी एफ का मतलब होता है आप सरकारी या प्राइवेट जॉब करते हो तो एक पी एफ नंबर जनरेट होता है, तो वही number E S I and P F number कहा जाता है। इसके बाद थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल डाउन करना है तो आप देख सकते हो एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट। आप जिस काम पे इंटरेस्टेड है उस काम के लिए आपको एक मतलब एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट देना होगा। जैसे कि आप जिस ठेकेदार के नीचे काम करते हो उस ठेकेदार की मतलब सिग्नेचर होना चाहिए, मोबाइल नंबर होना चाहिए और आपके सारे डिटेल्स इस सर्टिफिकेट में होना चाहिए। या आप ये पंचायत से आप मतलब ये निकाल सकते हो, क्योंकि ठेकेदार की ज़रूरत इतना ज़रूरत नहीं है, आप पंचायत से ये निकाल सकते हो। उसके बाद नीचे देखिए नॉमिनेशन डिटेल्स, तो सबसे पहले तो नॉमिनी नाम फिलअप करना है। इसके बाद शेयर परसेंटेज, आप जितना कमाई करते हो इनमें से कितना परसेंटेज आप नॉमिनी को देना चाहोगे, यहाँ आपको परसेंटेज देना है। नॉमिनी का एज यहाँ फिलअप करना है। रिलेशन क्या है, हस्बैंड या वाइफ है, आपको फिलअप करना है। इसके बाद राइट साइड आप देख सकते हो जैसे कि नॉमिनी का एड्रेस आपको फिलअप करना है, एक फ़ोटो अपलोड करना है। इसके बाद थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल डाउन करना है। जैसे आप नीचे स्क्रॉल डाउन करोगी उसके बाद आप देख लीजिए कि नॉमिनेशन फॉर्म कॉपी, तो नॉमिनेशन फॉर्म आपको कैसे मिलेगा, नॉमिनेशन फॉर्म देखिए यही से मिलेगा। नीचे एक ऑप्शन देखिए प्रिंट ब्लैंक नॉमिनेशन कॉपी, तो इस लिंक पर जैसे आप क्लिक करोगी, क्लिक करने के बाद आप देख सकते हो डाउनलोड, तो डाउनलोड पर क्लिक करना है। उसके बाद पीडीएफ फाइल ओपन करने के लिए कहा जा रहा है तो आप ओपन कीजिए। ओपन करने के बाद ये देखिए फॉर्म जो है ओपन हो चुका है, तो इस फॉर्म को प्रिंट आउट कर लेना है। उसके बाद क्या करना है कि फिलअप करना है। फिलअप करने के बाद वही फॉर्म अपलोड करना होता है। तो मैं बैक करता हूं और बैक करने के बाद आप देखिए नीचे आ रहा है। नीचे आने के बाद देखिए रजिस्ट्रेशन फॉर्म कॉपी, तो रजिस्ट्रेशन फॉर्म कॉपी आपको कैसे मिलेगा, यही सेम प्रोसेस है। नीचे देखिए प्रिंट ब्लैंक रजिस्ट्रेशन फॉर्म, तो इस पर क्लिक करके आप रजिस्ट्रेशन कॉपी जो है आपको प्रिंट आउट करना है। उसके बाद फॉर्म जो है फिलअप करना है, उसके बाद अपलोड करना है। उसके बाद देखिए आपको क्या करना है कि नीचे देखिए गेट ओटीपी, गेट ओटीपी पर क्लिक करना है। जैसे आप गेट ओटीपी पर क्लिक करोगी, जो मोबाइल नंबर आप दर्ज करोगी उस मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी सेंड किया जाएगा। तो नीचे आप देख सकते हो enter OTP to complete registration, तो इस बॉक्स पर ओटीपी फिलअप करना है। ओटीपी फिलअप करने के बाद थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल डाउन करना है, ये लास्ट स्टेप है। उसके बाद देखिए कि नेक्स्ट क्या करना है कि पेमेंट, तो आपको फिफ्टी रुपीज़ पेमेंट करना होता है। जैसे ही आप सारी चीज़ फिलअप करके नेक्स्ट एंड पेमेंट पर क्लिक करोगी, उसके बाद आप फ़ोन पे पेटीएम से मतलब फिफ्टी रुपीज़ आपको पेमेंट करना है। जैसे आप पेमेंट करोगे, पेमेंट करने के बाद आपको इंतज़ार करना है, जैसे कि आप स्टेटस चेक कर सकते हो। सबसे टॉप पर अगर आप देखोगी तो यहाँ देखिए चेक स्टेटस, तो चेक स्टेटस पर क्लिक करके आप स्टेटस देख सकते हो कि आपकी जो कार्ड है ये अप्रूव हुआ है या रिजेक्ट हुआ है। तो दोस्तों I hope ये वीडियो काफ़ी पसंद आया होगा। वीडियो पसंद है तो लाइक करना है, चैनल पर नया है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना है। सो दोस्तों आज के लिए वीडियो इतना ही है।